किन्नरीस किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे पके हुए केलों में से फराली मालपुआ वैसे तो हम कहीं अलग-अलग तरीकों में से और कहीं अलग-अलग आटों में से मालपुआ बना कर खाते ही है लेकिन आज हम एक ऐसा मालपुआ बनाएंगे जिसे हम व्रत या उप्वास में भी खा सके जी हाँ आज हम पके हुए केलों में से मालपुआ बनाएंगे तो आईए देखते हैं केले का इस्तमाल करके मालपुआ किस तरह से बनाए जाते है सबसे पहले एक मिक्सर जार में हम दो पके हुए केलो को कार कर डालेंगे मिक्सर जार में एक कप राजगीरे का आटा डालेंगे राजगीरे के आटे के अंदर पहले से ही तीन टेबल स्पून मोरेया का पाउडर बना के डाला हुआ है मोरेया को आप मिक्सर जार में पीस के उसका पाउडर बना ले मोरेया का पाउडर मिलाने से माल पुआ अंदर से नरम और उपर से क्रंची बनते है इसलिए मोरेया का पाउडर डालना बिल्कुल ना भुले अमूल फ्रेश क्रीम सक्कर और दूद डाल कर ब्लेंडर में पेस्ट बना लेंगे ये देखिए हमने पेस्ट बना ली है लेकिन पेस्ट थोड़ी गाड़ी लग रही है इसलिए तीन टेबल स्पून पानी डाल कर इसे पतला कर लेंगे ये देखिए बेटर की कंसिस्टन्सी कुछ इस तरह से है बेटर को बाउल के अंदर निकाल लेंगे बेटर के अंदर एक टेबल स्पून भूनी हुई फ्रेश सौंफ का पाउडर डाल कर मिला लेंगे इसे माल पुवे में बहुत ही अच्छी महक आती है एक च्छी टेश स्पून बेकिंग पाउडर डाल कर मिला लेंगे और बाउल को डग कर 30 मिनिर के लिए साइड में रख लेंगे एक स्टील के बरतन के अंदर माल पुवा के लिए चासनी बनाएंगे बरतन के अंदर एक कप पानी के अंदर एक कप सक्कर को घुल जाने तक मिलाएंगे एक तार की चासनी के पहले की कंसिस्टनसी की चासनी हमें बनानी है सक्कर को हमने पानी के अंदर लगबग 2-3 मिनिट तक मिला लिया है इसे हमें लगबग 3-4 मिनिट तक लगातार ऐसे ही चलाना है 3-4 मिनिट बाद चेक करने पर चासनी चीप-चीपी लगने लगेगी 8-10 केसर के तातने और 1 टीस्पून इलाइची का पाउडर डालेंगे इलाइची के पाउडर ने चासनी को खुशबुदार बना दिया है चासनी कम हो जाने तक पकाना है इतनी चासनी बनने में लगबग 8-10 मिनिट लगते है ये देखिए चासनी पर कर काफी कम लग रही है चासनी की consistency चेक करने पर चीप चीपी लग रही है चासनी ठंडी होने पर जम न जाए यानि की crystallization न हो इसलिए हम आदे निम्बू का रश डालकर एकाद मिनिट के लिए पकाएंगे चासनी बन कर तैयार है गैस का switch बन कर लेंगे और चासनी को ठंडा होने देंगे मालपुआ उतारने से ठीक पहले मालपुआ के बेटर को दो मिनिट के लिए विस कर लेंगे इससे मालपुआ खाफी नरम और स्पॉंजी बनते है एक चोड़े पेंड के अंदर गाई का स्चोच देशी गी गरम करेंगे गैस को हमने low to medium आज पर रखा हुआ है अब हम गी गरम होते ही मालपुआ उतारेंगे मालपुआ हम छोटी छोटी साइज के बनाएंगे जिससे एक साथ दो मालपुआ उतर सकेंगे एक बड़े चमचे के अंदर बेटर लेके गरम गी के अंदर आइस्ता से मालपुआ उतारेंगे जहारे से मालपुआ के उपर गरम गरम गी डालेंगे जिससे मालपुए उपर के और से भी अच्छे से तल जाएंगे दोनों ही मालपुओं को हमने उपर की और गरम घी डाल के पका लिया है ये देखिए मालपुओं नीचे से तल जाने से घी के अंदर तैर रहे है दोनों ही मालपुओं को पल्टा देंगे और नीचे की और से अच्छे से तलने देंगे ये देखिए मालपुए के ऊपर कितना अच्छा सुनारा कलर आ गया है दोनों हुई मालपुए को नीचे की ओर से भी 11 मिनिट तक तलने देंगे दूसरी ओर 11 मिनिट रग के मालपुए तल जाते ही बाहर निकल देंगे मालपुओं को जारे के अंदर रख कर एक्स्टा गी निकाल देंगे ये देखिए कितने अच्छे सुनरे रंग के मालपुओं बनकर तयार है दूसरे मालपुओं में से गी निचोड कर बाहर निकाल देंगे इसी तरह से बाकी बचे बेटर में से मालपुए उतार लेंगे सभी मालपुओं को तल कर एक प्लेट में निकल लिया है ये देखिए हमारे सारे मालपुए तल कर तयार है पके हुए केले और सक्कर की मिठास की वज़े से ये मालपुए ऐसे ही मिठे है अब हम माल पूओ को 2-3 मिनिट तक चास्नी में डुबोएंगे माल पूओ को चास्नी में डुबोते वक चास्नी हलकी से गरम होनी चाहिए अगर चास्नी थंडी हो गई है तो दो बारा गरम कर ले 2-3 मिनिट बाद चासने निचोड़कर मालपूओ को बाहर निकाल दे मालपूओ को प्लेट में निकालकर कंडेंस मिल्क पॉर करके पीस्ता की कत्रों से सजाकर सव करे यहां मैंने रबडी की जगा कंडेंस मिल्क का इस्तमाल किया है केले से बने इंस्टन्ट मालपूओ बच्चे और बड़े सभी को बेहत पसंद आते है आशा है केले के बने इंस्टन्ट मालपूओ की मेरी रेसिपी आपको पसंद आएगी तो इस नवरात्र में जरूर से कुछ नया ट्राइ कीजिए हैपी नवरात्री ऐसी और नई रेसिपीज के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दन्यवाद आपने अगर अब तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी वीडियो टेप पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीस मिल जाएगी आपने अगर अब तक मेरी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सबस्क्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी वीडियो टेब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीस मिल जाएगी आपने अगर अब तक मेरी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सबस्क्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी वीडियो टेब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीस मिल जाएगी आपने अगर अब तक मेरी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सबस्क्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी वीडियो टेब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीस मिल जाएगी आपने अगर अब तक मेरी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सबस्क्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी वीडियो टेब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीस मिल जाएगी आपने अगर अब तक मेरी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सबस्क्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी वीडियो टेब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीस मिल जाएगी आपने अगर अब तक मेरी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सबस्क्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी वीडियो टेब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीस मिल जाएगी आपने अगर अब तक मेरी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सबस्क्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी वीडियो टेब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीस मिल जाएगी आपने अगर अब तक मेरी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सबस्क्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी वीडियो टेब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीस मिल जाएगी आपने अगर अब तक मेरी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सबस्क्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी वीडियो टेप पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीस मिल जाएगी